हाई फ्रेंड्स प्रकाश और टेक मॉनिटर्स के इस वीडियो में आपका स्वागत है दोस्तों फेब के एंड में होने वाला MWC यानि कि मॉबाइल वाल कॉंग्रेस और यहां पे मोटरला लॉंच कर सकता है तीन फोन जो हो सकते हैं Moto G6, Moto G6 Plus और Moto G6 Play तो दोस्तों आज की इस वीडियो हम बात करेंगे Moto G6 Play के बारे में दोस्तों यहां पर इसकी डिजाइन और कुछ स्पेसिफिकेशन बाहर निकल के आच चुके जिसे आगे इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगा दोस्तों फिला यह लीक्स और से वीडियो बनाया है और वहां पर मैंने आपको बचाया उसका डिजाइन कैसा है और किस तरह का स्पेसिफिकेशन उसमें दिया जाएगा अगर वो वीडियो आप देखना चाते हैं तो उसका लिंक उपर इस वक्त आई काड में दिखाई दे रहा होगा मैं रिक्वेस्ट क काम यहां पर मोटर ने किया इसके डिजाइन के उपर पीछे की तरह इसका बैक कवर दिया गया काफी ग्लॉसी होने वाला है तो इससे यह स्मार्ट फून को थोड़ा एक प्रीमियम लुक यह दे रहेगा और फोन का ओवराल डिजाइन भी आफे काफी अच्छा दिख रहा बलकि वो लोगो के अंदर ही यहां पे फिंगरपिर्ट स्कानर को सिट किया जाएगा, तो स्म्प्ली आपको एम को टेच करना है और वो फिंगरपिर्ट स्कानर के जैसे काम करेगा तो साम में के तरफ आपको उपर मिलेगा सेल्फी कैमरा फिला लेकैं रिजुलूशन यानि कि 720 x 1440 इसकी resolution होने वाली है तो यहां पर आपको full view display इसमें मिलने वाला है और ठीक screen के नेक्छे आपको इसका brand मिल जाएगा जो है Motorola इसके अलावब दोस्तो यह phone काफी पतला होने वाला है फिलाल इसकी width कितनी होगी इसके बारे को information नहीं है और बावजूद इसके इसम storage, 3GB RAM और 32GB storage इसके लाव दोस्तो इस phone में दिया जाएगा 4000 mAh की battery तो specification के हिसाब से overall phone काफी अच्छा लग रहा है अब यह देखना होगा कि motor नहीं हाप इसकी क्या pricing रखता है और कब तक यह इंडिया में launch हो जाएगा तो यह छोड़ा सा update था दोस्तो Moto G6 Play के उपर उमीद क हैं वन्ने मात्रा